Hello dear students, welcome to Lakshya Academy. आज हम पढ़ने वाले हैं Potential difference के बारे में। किसके बारे में? Potential difference, जिसे हम कहते हैं विभवांतर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? विभवांतर, जिसे हम कहते हैं। ठीक है, होता क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या होती है? तो किसी परिपथ के किन्हीं दो बिंदुओं के विभव के बीच के अंतर को हम क्या बोलते हैं? उसे हम कहते हैं विभवांतर कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं उसे? हम विभवांतर कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम समझते हैं कैसे होगा ये, उसको समझ लेते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पर ये एग्जाम्पल आपको दिख रहा है। एग्जाम्पल में यहाँ पर है टेन वोल्ट प्लस टेन वोल्ट और इधर भी है प्लस टेन वोल्ट। तो यहाँ इसका Potential difference क्या होगा, पीडी क्या होगा, उसको समझते हैं हम। तो देखिए टेन माइनस टेन इक्वल ज़ीरो। ठीक है, तो यहाँ पर इसका Potential difference क्या होगा, ज़ीरो वोल्ट इसका Potential difference होगा। कैसे? ये प्लस का टेन वोल्ट है, ये भी प्लस का टेन वोल्ट है, लेकिन हमारे को विभवांतर में क्या बोलते हैं, इसके बीच का अंतर। तो विभवांतर में अंतर का मतलब क्या होता है, माइनस, मतलब सब्सट्रैक्शन। ठीक है, तो इसी तरह से अगले एग्जाम्पल की ओर बढ़ते हैं। तो अगला एग्जाम्पल क्या है, यहाँ इसका पीडी क्या होगा उसको समझ लेते हैं। Potential difference जो, जो होता है, तो ये प्लस का टेन वोल्ट है, ठीक है, और ये इधर क्या है, ज़ीरो वोल्ट। ठीक है, प्लस का टेन वोल्ट इक्वल ज़ीरो वोल्ट। तो यहाँ पर इसका जो Potential difference होगा वो क्या होगा, इसका Potential difference होगा टेन वोल्ट। ठीक है, इसके बीच का अंतर क्या होगा, टेन वोल्ट, मतलब टेन में से जीरो माइनस करेंगे तो क्या आएगा, टेन वोल्ट ही आएगा। ठीक है, अगला एग्जाम्पल अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पर है ये प्लस का टेन वोल्ट है माइनस, ठीक है, यहाँ पर फिर एक क्या है, माइनस का टेन वोल्ट है। तो इसका Potential difference क्या होगा, आपको पता है माइनस और माइनस क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। तो ये प्लस का टेन वोल्ट और ये वाला माइनस का टेन वोल्ट, तो टोटल कितना वोल्ट हो जाएगा यहाँ पर, ट्वेंटी वोल्ट, मतलब इसका विभवांतर कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वोल्ट। ठीक है, Potential difference जो होगा ट्वेंटी वोल्ट हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। आपको ये चीज़ें अच्छे से समझ में आ रही हैं तो वीडियो को लाइक करें, और अगर चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। ठीक है, अगली स्लाइड हमारे आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर बताया गया है पृथ्वी का विभव क्या होता है, Potential of Earth. पृथ्वी का विभव क्या है, तो पृथ्वी को हम एक बहुत बड़ी चालक प्लेट मानते हैं। क्या मानते हैं, एक बहुत बड़ी चालक प्लेट मानते हैं। इसमें से हम अगर कुछ आवेश निकाल ले या कुछ आवेश इसमें डाल दें तो इसके विभव में, वोल्टेज में कोई परिवर्तन या अंतर नहीं आएगा। क्या होगा, ये किस तरह से है, ये आप समझ सकते हैं कि यदि किसी समुद्र में से दो चार बाल्टी पानी निकाल लिया जाए या दो चार बाल्टी पानी डाल दिया जाए तो उसमें कोई भी अंतर नहीं आएगा। ठीक है, पृथ्वी का विभव की अगर हम बात करें क्या पोटेंशियल की बात करें तो पृथ्वी का जो पोटेंशियल होता है क्या होता है? विभव होता है। विभव क्या होता है? जीरो होता है। क्या होता है? जीरो वोल्ट होता है। यहीं पर एक और टर्म की बात करें हम तो पृथ्वी का जो रेजिस्टेंस होता है, प्रतिरोध होता है, वो कितना होता है? तो पृथ्वी का प्रतिरोध क्या होगा? प्रतिरोध भी जीरो ओम होगा। जीरो ओम क्यों होगा? क्योंकि हमने इसको एक क्या माना है? कंडक्टर माना है, बहुत बड़ी चालक प्लेट माना है, इसलिए इसका जो रेजिस्टेंस होगा, प्रतिरोध होगा, वो भी क्या होगा? जीरो होगा। और Potential difference क्या होगा? वो भी जीरो होगा। ठीक है, सॉरी पोटेंशियल क्या होगा? जीरो होगा। इसके बाद हम बात करते हैं विद्युत धारा, इलेक्ट्रिक करंट। इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है, कैसे प्रवाहित होता है, इसका कॉन्सेप्ट इसमें हम समझेंगे। तो देखिए, ये हमने एक कंडक्टर लिया। अब कंडक्टर में हम कुछ वायर्स जोड़ते हैं। ठीक है, क्या जोड़ते हैं? कुछ वायर जोड़ते हैं, कनेक्शन करते हैं। ये हमने वायर जोड़ दिए, ये हो गया हमारा प्लस टर्मिनल, ये हो गया माइनस टर्मिनल। ये क्या है? हमारा सप्लाई सोर्स है, या फिर ईएमएफ बोल देंगे हम इसको, वोल्टेज सोर्स बोल देंगे। ठीक है, क्या बोल देंगे? ईएमएफ बोल देते हैं इसको। ठीक है, अब इसका कॉन्सेप्ट क्या है कि जो हमारी विद्युत धारा है उसकी प्रारंभ पारंपरिक जो कन्वेंशनल अवधारणा है वो क्या है कि प्लस से माइनस की ओर विद्युत धारा का प्रवाह होता है। क्या होता है? विद्युत धारा का प्रवाह किधर से किधर होता है? प्लस से माइनस की ओर, इस तरह से। ये क्या है? पारंपरिक है। ठीक है, पारंपरिक तरीका क्या है? कन्वेंशनल जो अवधारणा है हमारी कि प्लस से माइनस की ओर विद्युत धारा प्रवाहित होती है, परंतु ऐसा नहीं है। इसमें क्या होता है, विद्युत धारा का प्रवाह, जो इलेक्ट्रॉन्स का प्रवाह होता है वो कैसे होता है? ऋण से, जो हमारा ऋण टर्मिनल होता है उससे धन टर्मिनल की ओर क्या होता है हमारा विद्युत धारा, जो इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो होता है, और इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को ही हम क्या कहते हैं? विद्युत धारा। हम कहते हैं ना, flow of electrons it called electric current. ठीक है, तो ये जो इधर प्रवाहित हो रहे हैं इन्हें हम क्या कहेंगे? इन्हें कहेंगे इलेक्ट्रॉन। क्या बोलेंगे? इलेक्ट्रॉन। और इलेक्ट्रॉन के प्रवाह को ही हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रॉन के प्रवाह को ही हम विद्युत धारा कहते हैं। अगर पारंपरिक अवधारणा आपसे पूछी जाएगी तो आप बताएंगे कि जो पारंपरिक अवधारणा थी वो क्या थी? धन से ऋण सिरे की ओर विद्युत धारा का प्रवाह होता है। ये पारंपरिक अवधारणा है, कन्वेंशनल। ठीक है, कन्वेंशनल ये कॉन्सेप्ट है। लेकिन एक्चुअल में होता क्या है? इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो होता है नेगेटिव से पॉजिटिव की ओर। ठीक है, ये जो है हमारा, ये क्या है? ये है चालक है। क्या है? चालक, जिसे हम कंडक्टर कहते हैं। वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। चैनल को यदि पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। Thanks for watching.